फिलहाल का हाल कुछ ऐसा है कि फाइनली 2 महीने के बाद आपका भाई YouTube पर वापस आ चुका है और बहुत सारी चीजें हुई हैं इस 2 महीने में मेरी लाइफ के अंदर। आपके माइंड में बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे कि मैंने YouTube पर इतने टाइम से कोई वीडियो क्यों नहीं अपलोड करी, मैंने क्रिकेट वीडियोस बनाना क्यों छोड़ दी। तो जो भी मिक्सअप हो रखा है ना मेरी लाइफ में, वो एक एक करके मैं आपको आज एक्सप्लेन करने वाला हूँ। और मैंने भी YouTube बहुत दिनों से नहीं चलाया, बहुत दिनों से मैंने व्लॉगिंग नहीं करी है, तो मैं भी व्लॉगिंग को मिस कर रहा था। तो सारे आपके क्वेश्चंस का मैं आंसर दूंगा एक एक करके। तो प्लीज़ एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। सबसे पहला क्वेश्चन तो आपके माइंड में यह आ रहा होगा कि 2 महीने से मैंने कोई भी वीडियो अपलोड क्यों नहीं करी है। तो उसका स्ट्रेट एंड फॉरवर्ड रीज़न ये है कि मेरी कुछ फैमिली प्रॉब्लम्स चल रही थी और उसके साथ साथ मेरे एग्जाम्स भी चल रहे थे। जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैं बीबीए कर रहा हूँ, तो मेरे फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम्स भी चल रहे थे, जिस वजह से मैं बहुत ज़्यादा बिजी था और मुझे कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स भी थी, जिस वजह से मैं वीडियो बिल्कुल भी अपलोड नहीं कर पाया। तो इस चीज़ का स्ट्रेट एंड फॉरवर्ड आंसर ये है कि लाइफ में कभी कभी ना ऐसी सिचुएशंस आ जाती हैं कि आपकी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं मिक्सअप, तो जिस वजह से आप कुछ भी नहीं कर पाते और आपका मन भी नहीं करता। तो जब मेरा मन ही नहीं कर रहा था वीडियोस डालने का, तो मैं ज़बरदस्ती क्यों कैमरा उठा के वीडियोस डालता। लेकिन कोई बात नहीं, वो जो फेस था मेरी लाइफ का वो अब निकल चुका है, बहुत कुछ सिखा चुका है। सेकंड क्वेश्चन आप लोगों के माइंड में ये आ रहा होगा कि मैंने क्रिकेट वीडियोस बनाना क्यों बंद कर दी। मैंने क्रिकेट खेलना बिल्कुल भी नहीं छोड़ा है, ये बात मैं आपको क्लियर कर दूं, और ना मैं कभी छोड़ने वाला हूं, ठीक है। लेकिन मैंने क्रिकेट वीडियोस बनाना इसीलिए बंद करी है because मेरे पास ऐसा कोई बंदा नहीं है जो मेरे साथ ग्राउंड पर जाए और मेरी वीडियोस को शूट करे, और अकेले क्रिकेट वीडियोस शूट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। और देखो, क्रिकेट वीडियोस में मैं क्या शेयर करता था, जो चीज़ मैं सीखता था वो मैं आपके साथ शेयर कर देता था। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, टेक्निकल होती हैं बहुत ज़्यादा, जिसमें दिमाग लगाना पड़ता है, वो आपको कोचेज ही सिखा सकते हैं। मेरा मोटो बस इतना था, जो बेसिक चीज़ें हैं जो मुझे पता है वो मैं आपके साथ शेयर कर दूं, और वो मैंने अपनी जी भर के करी भी है। बाकी मेरा पूरा फोकस यही रहेगा कि मैं आपको बहुत अच्छे अच्छे Vlogs आगे आने वाले समय में इस चैनल पर दिखाऊं, और अब इस चैनल पर कंटिन्यू Vlogs आने वाले हैं, बहुत मज़ा आने वाला है इस चैनल पर, बहुत अच्छे अच्छे Vlogs मैं अपलोड करूंगा। बस आप लोगों की मुझे सपोर्ट की ज़रूरत है एंड होपफुली आप लोग मुझे सपोर्ट ज़रूर करेंगे, अपने भाई को ज़रूर सपोर्ट करेंगे। एंड मैं यही उम्मीद करता हूं कि जो मैं मेहनत करूंगा, जो मैं कंटेंट आप लोगों के लिए लेके आऊँगा वो टॉप नॉच हो। जितना मैं कर सकता हूं अपनी तरफ से उतने मैं एफर्ट्स डालूंगा। बस आप लोग भाई लोगों को सपोर्ट करते रहना। और यार लाइफ में अप्स एंड डाउन्स होते रहते हैं, ये बात मैंने सीख ली है इस फेज से, जो भी मेरे लाइफ में फेस आया था। तो आप लोगों को भी एक ही मैसेज देना चाहूँगा कि अपनी लाइफ में जो अप्स एंड डाउन्स हो रहे हैं उससे टैकल करो, डील करो यार, मज़े लो, कोई फ़ायदा नहीं है बैठने से। और हाँ, ब्रेक लेना भी ज़रूरी है, कभी कभी ब्रेक लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, और कुछ चीज़ों को आपको छोड़ भी देना चाहिए अगर वो आपके बस की नहीं है। जैसे यार क्रिकेट वीडियोस नहीं बन पा रही थी, मतलब नहीं बन पा रही थी, और ये प्रॉब्लम काफ़ी टाइम से चल रही थी, तो इस प्रॉब्लम को मैंने हटा ही दिया, मतलब ख़त्म कर दिया पूरी तरीके से। क्योंकि जब कोई बंदा नहीं है, जब कोई सपोर्ट सिस्टम है ही नहीं और टॉपिक्स भी खत्म होते जा रहे हैं, तो फिर क्या सिखाओ। इससे अच्छा अपने गेम पर काम करो। तो आगे आने वाले टाइम में रेगुलर Vlogs आने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो, एंड होपफुली आप लोग मुझे ज़रूर सपोर्ट करेंगे जैसे आप लोगों ने हमेशा किया है।